दोस्तों, अगर आप भी भारतीय टीम को विश्व की सर्वश्रेष्ठ टीम मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, साउथ अफ्रीका में सीरीज जीतने के इरादे से भारतीय टीम वहां पहुंच चुकी है, जहां 26 दिसंबर से पहला मुकाबला खेला जाएगा। इस सीरीज के लिए भारतीय खिलाड़ियों ने जबरदस्त अभ्यास किया है। आपको बता दें कि साउथ अफ्रीका ही एक ऐसी जगह है जहां भारतीय टीम ने आज तक एक भी सीरीज नहीं जीती है और इस बार अपने इस दौरे पर भारतीय टीम अपने इस रिकॉर्ड को तोड़ना चाहेगी, जिसके लिए सभी खिलाड़ी वहां पहुंचकर अभ्यास करना भी शुरू कर दिए हैं और आपस में ही टीम बनाकर INTRASQUAD MATCH भी खेल रहे हैं। वहीं खेले गए INTRASQUAD MATCH में भारतीय गेंदबाज मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, रविचंद्रन अश्विन और मोहम्मद सिराज ने बेहतरीन गेंदबाजी की। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं इन सारे गेंदबाजों ने कितने विकेट चटकाए। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह में से कौन बेहतरीन गेंदबाज है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, साउथ अफ्रीका में सीरीज जीतकर इतिहास रचने के इरादे से भारतीय टीम काफी समय पहले से ही पसीना बहा रही है, जिसके लिए बीसीसीआई ने भी भारतीय खिलाड़ियों के लिए मुंबई में प्रैक्टिस सेशन का आयोजन किया था, जहां भारतीय टीम के हेड कोच और कप्तान विराट कोहली के साथ सभी खिलाड़ियों ने जबरदस्त अभ्यास किया और उसी अभ्यास में भारतीय टीम को एक बहुत बड़ा झटका भी लग गया। आपको बता दें कि हैमस्ट्रिंग में खिंचाव के कारण भारतीय टेस्ट टीम के उपकप्तान और शानदार बल्लेबाज RohitSharma बाहर हो गए, जिसके बाद उनके जगह इस जिम्मेदारी के लिए भारतीय टीम में गुजरात के बेहतरीन बल्लेबाज प्रियांक पांचाल को शामिल किया गया। आपको बता दें दोस्तों कि इस INTRASQUAD MATCH में भारतीय टीम के गेंदबाजों ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। इस मैच के लिए एक टीम के कप्तान विराट कोहली तो वहीं दूसरी टीम के कप्तान RishabhPant थे। विराट की टीम में मयंक अग्रवाल, श्रेयस अय्यर जैसे धाकड़ बल्लेबाज तो वहीं मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह जैसे बेहतरीन गेंदबाज थे। वहीं दूसरी तरफ पंत की टीम में kl rahul, प्रियांक पांचाल जैसे बेहतरीन बल्लेबाज थे तो वहीं मोहम्मद शमी और रविचंद्रन अश्विन जैसे बेहतरीन गेंदबाज थे। टॉस जीतकर RishabhPant की टीम ने पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और ओपनिंग करने आए मयंक अग्रवाल और टीम के कप्तान विराट कोहली ने अपनी टीम को शानदार शुरुआत दिलाई और टीम का स्कोर पांच ओवर में सत्तर रन कर दिया। लेकिन वहीं इसके बाद गेंदबाजी करने आए मोहम्मद शमी ने कोहली की टीम को लगातार दो झटके दिए। दोस्तों, आपको बता दें कि मोहम्मद शमी बेहतरीन रिदम में नजर आ रहे हैं। उन्होंने खतरनाक स्विंग गेंदबाजी करके अपने आगे किसी भी बल्लेबाज को टिकने नहीं दिया और अपनी स्पेल में उन्होंने दोनों में मात्र सात रन देकर तीन बल्लेबाजों को आउट किया। वहीं दोस्तों, जैसे तैसे करके विराट कोहली की टीम ने पांच ओवर में सत्तर रन के बावजूद दस ओवर में केवल सौ रन तक ही बना पाई और वहीं रविचंद्रन अश्विन ने भी बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए चार बल्लेबाजों को आउट किया। इसके बाद पंत की टीम की तरफ से ओपनिंग करने आए kl rahul और प्रियांक पांचाल ने अपनी टीम को कुछ खास शुरुआत नहीं दिला पाए और पहले ही ओवर डालने आए जसप्रीत बुमराह ने पांचाल को क्लीन बोल्ड कर दिया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने आए RishabhPant ने kl rahul के साथ मिलकर टीम को धीरे-धीरे आगे बढ़ाना शुरू किया। लेकिन चौथा ओवर लेकर आए मोहम्मद सिराज ने kl rahul को आउट करके पंत की टीम को मुश्किल में डाल दिया। वहीं सात ओवर के बाद टीम का स्कोर छह विकेट के नुकसान पर साठ रन हो गया, जिसमें जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज ने आपस में मिलकर तीन तीन विकेट बांटे और बेहतरीन गेंदबाजी की। लेकिन इसके बाद RishabhPant ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके अपनी टीम को जीत दिला दी। दोस्तों, भारतीय गेंदबाजों के इस फॉर्म को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इस बार कोई भी साउथ अफ्रीकी बल्लेबाज इनके सामने टिक नहीं सकता, जिससे भारतीय टीम का साउथ अफ्रीका की धरती पर सीरीज जीतने का सपना भी पूरा हो सकता है। तो दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज में से बेहतरीन स्विंग गेंदबाजी कौन करता है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।